दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस sainik समाचार चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे JCOS ORS के जो इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं उसके ऊपर एक बड़ी बैठक हुई है। बैठक में दोस्तों JCOS ORS के जो, जो मेन मेन जो इश्यूज़ हैं उसको जो है डिस्कस किया गया है, जिसमें कि OROP हो गया, MSP हो गया, जो इम्पोर्टेंट जो अभी मीटिंग हुई थी इसमें जो भी JCOS ORS के जो मेन मेन मुख्य मुख्य मुद्दे हैं उसके ऊपर बात की जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों ECHS के बारे में जो कि फंड्स जो मिलते हैं ECHS को, वो उससे कितनी द-, दिक्कत हो रही है उसके बारे में बात करेंगे। MSP पे दोस्तों अभी तक जो ये मीटिंग है उसमें MSP को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन हुआ है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों देख सकते हैं लेटेस्ट जो मीटिंग है इसमें, अ, मिलिट्री सर्विस पे को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन हुआ है, जिसमें कि इन्हेंस्ड MSP जो कि JCOS को मिलना चाहिए उसके बारे में कई बार जो है पॉइंट्स रेज किए गए हैं, मेनी टाइम्स विद गवर्नमेंट, और एवरी टाइम जो है इसमें लिखा गया है कि इशू को जो है put under the carpet without any logical और कन्विंसिंग रीज़न। सो हर बारी जो है ये मुद्दा उठता है लेकिन इसको जो है दबा दिया जाता है और कोई कन्विंसिंग रीज़न नहीं है। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें जो मांग की गई है कि JCOs are gazetted officers class 2 and should combat and admin responsibilities in combat zones. और उस वजह से दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो पे ग्रेड है शुड बी रुपीज़ 10,500, जो 5,200 है वो 10,500 होना चाहिए और इसको एक्टिवली जो है इम्प्लीमेंट होना चाहिए। और दोस्तों MSP का बहुत बड़ा मुद्दा है JCOS के लिए। साथ ही साथ दोस्तों ECHS funds जो हैं, जो फंड्स जो एलोकेट किए गए हैं ECHS में वो काफ़ी कम है। और जब भी जो है आप देख सकते हैं it is strongly recommended that minimum rupees 8,500 crore to be allotted to meet the expenditure fairly. Otherwise क्या है कि every time we face a situation when empanelled hospitals refuse, जो भी इम्पैनल्ड हॉस्पिटल है क्योंकि उनको पेमेंट नहीं मिल पाती और वो मेडिकल फैसिलिटी देने से मना कर देते हैं, और उस केस में ECHS का कार्ड भी होने के बावजूद जो है जो ज़रूरी हेल्थ सर्विसेज है वो नहीं ले पाते। It is also recommended that ECHS should be under control of army and not under department of ESW। दोस्तों देख सकते हैं अभी बड़ी बुद्धि, अ, मीटिंग हुई है और इसमें सारे तमाम डिस्कशन हुआ है। इसमें one rank one pension को लेकर भी हुआ है, इसके साथ साथ जो है ECHS को लेकर, MSP को लेकर, जिससे कि जितने भी पूर्व sainik हैं उनको इसका प्रॉपर लाभ मिल सके, MSP 10,500 हो सके। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी JCOS ORs के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.